हिमाचल में मृतक उपभोक्ताओं के नाम पर भी सस्ता राशन डकारा जा रहा है। प्रदेश में 31 अक्टूबर तक सभी उपभोक्ताओं के RashanCard की E-KYC करवाने की तारीख तय की गई थी। बावजूद इसके लिए प्रदेश में विभाग की ओर से जारी किए गए आंकड़ों में एक साथ चौंकाने वाली बातें सामने आई है। प्रदेश में तिहत्तर लाख चौवालीस हजार तीन सौ बावन आबादी सस्ता राशन प्रदेश और केंद्र सरकार की ओर से प्रायोजित विभिन्न स्कीमों के तहत उपभोग कर रही है। लेकिन हैरत की बात यहाँ पर यह है कि इक्यावन लाख एक हजार पाँच सौ सत्रह उपभोक्ताओं के ही E-KYC राशन कार्डों में हो पाई है, जबकि बीस लाख बयालीस हजार आठ सौ पचहत्तर उपभोक्ताओं की E-KYC राशन कार्डों की नहीं हो पाई है। कुल मिलाकर प्रदेश में बहत्तर दशमलव एक आठ फीसदी आबादी के ही राशन कार्डों की E-KYC हो पाई है। सत्ताईस दशमलव आठ दो फीसदी आबादी की इकतीस अक्टूबर की तय की गई तारीख निकल जाने के बाद भी राशन कार्डों में E-KYC नहीं हो पाई है। E-KYC करवाने में सोलन जिला प्रथम, मंडी दूसरा और बिलासपुर तीसरे स्थान पर आंका गया है, जो कि क्रमशः सोलन उनहत्तर दशमलव जीरो दो, मंडी अठहत्तर दशमलव एक चार व बिलासपुर में अठहत्तर दशमलव एक दो फीसदी आबादी के राशन कार्डों में E-KYC हुई है, जबकि सबसे बुरे हाल जनजातीय जिला लाहौल स्पीति के बने हुए हैं, जहां पर सोलह दशमलव पाँच आठ फीसदी उपभोक्ताओं के ही E-KYC RashanCard की हो पाई है। किन्नौर में बावन दशमलव सात आठ, चंबा में उनसठ दशमलव जीरो छः, सिरमौर में सतासठ दशमलव एक सात, हमीरपुर में अठहत्तर दशमलव जीरो पाँच, कांगड़ा में इकहत्तर दशमलव चार दो, कुल्लू में बहत्तर दशमलव आठ नौ, शिमला में इकहत्तर दशमलव दो तीन, ऊना में सत्तर दशमलव आठ एक फीसदी आबादी के RashanCard की E-KYC हो पाई है। विभागीय अधिकारियों की माने तो RashanCard की E-KYC ना करवाने की सूरत में ऐसे उपभोक्ता मृतक श्रेणी में शामिल है। फिलहाल प्रदेश में सत्ताईस दशमलव आठ दो फीसदी आबादी की इकतीस अक्टूबर की तय की गई तारीख निकल जाने के बाद भी राशन कार्डों में E-KYC नहीं हो पाई है। Nation Speaks bureau report. Himachal में मृतक उपभोक्ताओं के नाम पर भी सस्ता राशन डकारा जा रहा है। प्रदेश में 31 अक्टूबर तक सभी उपभोक्ताओं के RashanCard की E-KYC करवाने की तारीख तय की गई थी। बावजूद इसके लिए प्रदेश में विभाग की ओर से जारी किए गए आंकड़ों में एक साथ चौंकाने वाली बातें सामने आई है। प्रदेश में तिहत्तर लाख चौवालीस हजार तीन सौ बावन आबादी सस्ता राशन प्रदेश और केंद्र सरकार की ओर से प्रायोजित विभिन्न स्कीमों के तहत उपभोग कर रही है। लेकिन हैरत की बात यहाँ पर यह है कि इक्यावन लाख एक हजार पाँच सौ सत्रह उपभोक्ताओं के ही E-KYC राशन कार्डों में हो पाई है, जबकि बीस लाख बयालीस हजार आठ सौ पचहत्तर उपभोक्ताओं की E-KYC राशन कार्डों की नहीं हो पाई है। कुल मिलाकर प्रदेश में बहत्तर दशमलव एक आठ फीसदी आबादी के ही राशन कार्डों की E-KYC हो पाई है। सत्ताईस दशमलव आठ दो फीसदी आबादी की इकतीस अक्टूबर की तय की गई तारीख निकल जाने के बाद भी राशन कार्डों में E-KYC नहीं हो पाई है। E-KYC करवाने में सोलन जिला प्रथम, मंडी दूसरा और बिलासपुर तीसरे स्थान पर आंका गया है, जो कि क्रमशः सोलन उनहत्तर दशमलव ज़ीरो दो, मंडी अठहत्तर दशमलव एक चार व बिलासपुर में अठहत्तर दशमलव एक दो फ़ीसदी आबादी के राशन कार्डों में E-KYC हुई है, जबकि सबसे बुरे हाल जनजातीय जिला लाहौल स्पीति के बने हुए हैं, जहां पर सोलह दशमलव पाँच आठ फ़ीसदी उपभोक्ताओं के ही E-KYC RashanCard की हो पाई है। किन्नौर में बावन दशमलव सात आठ, चंबा में उनसठ दशमलव ज़ीरो छः, सिरमौर में सतासठ दशमलव एक सात, हमीरपुर में अठहत्तर दशमलव ज़ीरो पाँच, कांगड़ा में इकहत्तर दशमलव चार दो, कुल्लू में बहत्तर दशमलव आठ नौ, शिमला में इकहत्तर दशमलव दो तीन, ऊना में सत्तर दशमलव आठ एक फ़ीसदी आबादी के RashanCard की E-KYC हो पाई है। विभागीय अधिकारियों की माने तो RashanCard की E-KYC न करवाने की सूरत में ऐसे उपभोक्ता मृतक श्रेणी में शामिल है। फ़िलहाल प्रदेश में सत्ताईस दशमलव आठ दो फ़ीसदी आबादी की इकतीस अक्टूबर की तय की गई तारीख निकल जाने के बाद भी राशन कार्डों में E-KYC नहीं हो पाई है। Nation Speaks bureau report.